स्वागत है दोस्तों अपने YouTube channel Rajabhoj ITI पे। दोस्तों आज बात करेंगे जो DRDO की वैकेंसी आई थी उसका सिलेबस क्या है। पूरी जानकारी आज मैं आपको बता दूंगा उसका सिलेबस क्या है, आपको क्या क्या सब्जेक्ट पढ़ना है और कौन से सब्जेक्ट से कितना नंबर का क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सारी बात आज मैं आपको बता दूंगा। आप लोग यदि चैनल पे नए जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। मेरे Rajabhoj iti channel के नाम से है और आप लोगों को मैं पूरी जानकारी बता देता हूँ। Part A, part B, skill test कैसा होता है, क्या क्या स्किल टेस्ट में होता है, क्या स्किल टेस्ट का नंबर जुड़ता है नहीं जुड़ता, और रिटन टेस्ट कैसा होता है, कौन कौन से सब्जेक्ट आपको पढ़ना पड़ेगा, सारी जानकारी आपको मैं बता देता हूँ। जैसे मैं आज बात करूंगा कि टेक्नीशियन, जो आप लोग टेक्निकल का फॉर्म भरे होंगे, टेक्निकल ए का फॉर्म आप लोग फिल किए होंगे। अब इसमें से जो फिल किए हैं तो जो क्वालिफिकेशन था तो ITI था, यानी ITI के जितने भी ट्रेड थे, जैसे इलेक्ट्रीशियन की बात कर लेता हूं, इलेक्ट्रॉनिक की बात कर लेता हूं, कोपा की बात करें या फिटर की बात करें, बहुत सारे ऐसे ट्रेड हैं जो कि आप लोग फॉर्म फिल किए होंगे जो ITI वाले स्टूडेंट हैं। आज उनकी पूरी जानकारी मैं बता देता हूं, सारी इंफॉर्मेशन। अब इसमें दो टाइप के पेपर होते हैं। पहला होगा रिटन टेस्ट, एक होता है रिटन टेस्ट यानी जो एग्जाम होता है रिटर्न में, ये MCQ होता है। रिटर्न एग्जाम जो होता है MCQ होता है, नहीं आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे, एक ये हो गया, ठीक। दूसरा जो होता है इसी में एक होता है स्किल टेस्ट, आप लोग सुने होंगे स्किल टेस्ट। रिटर्न एग्जाम और स्किल टेस्ट अलग अलग दिन होते हैं। पहले आपको रिटन टेस्ट निकालना पड़ेगा, फिर रिटन टेस्ट के बाद आपका स्किल टेस्ट लिया जाएगा। रिटन टेस्ट जो होता है दो पार्ट में होगा, पार्ट 1 और पार्ट 2। जो पार्ट ए होता है, पार्ट ए की बात करते हैं और part B, part A part B में अलग अलग डिसाइड होता है। पार्ट ए में जो आपके सब्जेक्ट होते हैं तो पहला नंबर रहेगा मैथ, फिर दूसरा सब्जेक्ट होगा रीजनिंग, रीजनिंग के बाद होगा आपकी जनरल अवेयरनेस GK, पांचवा नंबर आपका होगा इंग्लिश, इंग्लिश यानी जो कि बेसिक होती है, ये होते हैं। पार्ट ए के टोटल जो क्वेश्चन टोटल नंबर क्या आते हैं 40 के आते हैं। पार्ट बी में आएगा आपका 80 मार्क्स का, इसमें 40 मार्क्स का। टोटल क्वेश्चन की बात करें, टोटल नंबर टोटल आपका 120 नंबर का क्वेश्चन आंसर आएगा। मैथ आएगी आपकी 10 नंबर की। यदि मैथ की बात करें तो यहाँ पे 10 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। रीजनिंग के 10 नंबर का आएगा। जीके इंडिया लेवल के जीके आपको मिलेगा 10 नंबर के रहेगा। बेसिक इंग्लिश 10 नंबर की रहेगी। ठीक, ये आपके 40 क्वेश्चन टोटल इधर से पार्ट 1 से पूछा जाएगा। इसमें जो 80 नंबर के रहेगा तो सभी ट्रेड, जैसे आप इलेक्ट्रीशियन को तो आपका इलेक्ट्रीशियन का 80 क्वेश्चन पूछेगा, फिटर के हो तो फिटर का 80 क्वेश्चन पूछेगा, कोपा के हो तो कोपा का 80 क्वेश्चन के होगा। हर एक ट्रेड का अलग अलग क्वेश्चन मिलेंगे आपको। ये पार्ट बी में रहेगा, पार्ट ए में। अब इसका टोटल मिला के आपको 120 मार्क्स बन रहा है, यानी आपको दोनों जब मिक्स करोगे तो 120 नंबर का पेपर बन रहा है। दोनों का नंबर जुड़ेगा, ऐसा नहीं कि इसमें पास होना पड़ेगा इसमें नहीं होना पड़ेगा, इसमें पास हो जाए तो इसमें पास नहीं हुए तो फेल कर देगा। आपको इक्वल दिया जाएगा, यानी टोटल बता दिया। नॉन टेक टेक्निकल इसको बोल सकते हो, इसको नॉन टेक बोलते हो। टेक्निकल के 40 क्वेश्चन, नॉन टेक के 80 क्वेश्चन आएंगे इधर से रिटन एग्जाम, और ये एमसीक्यू होता है। यदि स्किल टेस्ट की बात करें तो ये गो और नो गो पास मार्क्स होता है। इसमें आपको स्किल टेस्ट में ओनली पासिंग मार्क करना पड़ता है, नहीं इसका मेरिट लिस्ट में नंबर नहीं जुड़ता। और इसकी मेरिट लिस्ट बनेगी, मेरिट लिस्ट में यदि आपका नाम आ गया तभी आपको स्किल टेस्ट में बुलाया जाएगा। स्किल टेस्ट में 8 गुना स्टूडेंट को बुलाया जाएगा, यानी 80 पोस्ट है तो वहां पे 800 लोग जाएंगे स्किल टेस्ट देने। स्किल टेस्ट में क्या होता है कि प्रैक्टिकल नॉलेज पूछा जाता है, यहाँ पे प्रैक्टिकल कराया जाता है। यदि आप पूछोगे कि स्किल टेस्ट में होता क्या है तो वहां पे अलग अलग ट्रेड वाले, जैसे हमारा इलेक्ट्रीशियन है तो मुझे इलेक्ट्रीशियन का प्रैक्टिकल करने के लिए, जैसे स्टार डेल्टा स्टार का कनेक्शन हो गया और ट्रांसफार्मर का हो गया, थ्री फेस इंडक्शन मोटर का हो गया, तो कुछ ऐसे काम दिए जाएंगे जो आपके प्रैक्टिकल से नॉलेज रहेगा। इसको आपको सिर्फ पास करना है। यदि आप पास कर गए तो यहाँ आपको रिटन टेस्ट में जो आप पेपर क्वेश्चन मार्क किए हो और इसमें मेरिट पे आपका नाम बनेगा, सिर्फ इसको पास करना पड़ता है। ये होता है स्किल टेस्ट। तो ये है सिलेबस जो कि टेक्निकल ए वालों की है, जो आईटीआई स्टूडेंट है सिर्फ उनके लिए मैं बात कर रहा हूं, उनके लिए है। पिछला कुछ कटाव 80 गया था, 75 गया था या 73 गया था, जनरल हो गया, ओबीसी एसटी, कुछ कटाव अलग अलग जाती है। तो आप लोग अपने अच्छी से अच्छी तैयारी करोगे और अच्छा नंबर लाओगे तो आप कटाव में आ सकते हो। अब यदि मैथ की बात करें, मैथ में पढ़ना क्या पड़ता है तो आपको बेसिक पढ़ना पड़ेगा, जैसे भिन्न हो गया, गुणनफल हो गया, क्षेत्रमिति हो गया। रीजनिंग में वर्बल नॉन वर्बल जो होते हैं अल्फाबेट वाले होते हैं। जीके में आपके इंडिया इंडियन से जो स्टेटिक जीके टाइप के हैं वो होगा, बेसिक इंग्लिश इधर पढ़ना पड़ेगा। इलेक्ट्रीशियन पे जैसे ट्रांसफार्मर हो गया, इंडक्शन मोटर हो गया, जनरेटर हो गया और इंस्ट्रूमेंट हो गया, कुछ ऐसे टॉपिक है जो वहां से पूछता ही पूछता है। तो उसकी एक अलग वीडियो बनाऊंगा कि आपके टॉपिक क्या क्या रहेंगे, आप लोग क्या क्या पढ़ो। तो आज सिर्फ यही रहेगा कि DRDO syllabus जो 2022 का है टेक्निकल ए वालों का, यानी जो टेक्निकल ए में फॉर्म भरे हैं तो उनके लिए सिर्फ यही है कि जो पार्ट ए में नॉन टेक होता है, पार्ट बी में टेक्निकल होता है। टेक्निकल के 80 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, नॉन टेक के 40 क्वेश्चन हैं, 10-10 क्वेश्चन इसके पूछे जाएंगे, 80 क्वेश्चन आपके इससे रहेंगे। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक। कोई और दिक्कत जाती है स्किल टेस्ट से रिलेटेड या इसके रिलेटेड तो आप कमेंट कर सकते हो, कमेंट में मैं आपको जानकारी दे दूंगा रिप्लाई देके। Thank you.